दोस्तों ये आपके सामने खड़ी है Apache 200 4V। ये है ब्लैक और रेड कलर में। आज हम इसमें बात करेंगे क्या ई ट्वेंटी के बदलाव के साथ इसमें कुछ और बदलाव हुए हैं। देख सकते हो सीट बिल्कुल सेम है, जैसे पहले स्प्लिट सीट आती थी वही सीट है, डिज़ाइन भी सेम है। R T R two hundred four V का भी जो स्टिकर है वो भी सेम है, ग्रैब रेल भी सेम है, एग्जॉस्ट भी सेम है, इंडिकेटर भी सेम है, सब कुछ दोस्तों सेम ही है। आप देख सकते हो टैंक भी सेम है और जो मीटर कंसोल है वो भी बिल्कुल सेम है। किक स्टार्ट पहले भी नहीं थी, अब भी नहीं है। और सबसे बड़ा इसमें जो बदलाव होना चाहिए था वो एक यूएसडी का होना चाहिए था, यूएसडी सस्पेंशन का, पर वो इसमें नहीं आए हैं। 200 में भी नहीं आए हैं, तो शायद से पता नहीं कब आएंगे। देख सकते हो आप इसमें नब्बे नब्बे सत्रह का एक टायर मिलता है जो कि कम है 200 सीसी के हिसाब से तो दोस्तों कम है। रेडियल टायर भी नहीं है ये, पेट्रोल डिस्क मिल जाती है आपको 270 एम एम की। ये भी दोस्तों 200 सीसी के हिसाब से ये भी पेट्रोल डिस्क कम है थोड़ा। देख सकते हो इंजन आप, ऑयल कूलिंग इंजन मिलता है आपको, लिक्विड कूलिंग नहीं मिलता। जैसे एनएस में आपको लिक्विड कूलिंग मिलता है, इसमें कोई लिक्विड नहीं है, इसमें ऑयल कूलिंग है। एग्जॉस्ट देख सकते हो, डबल बैरल का जो पहले आता था वही है। ये आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं, इंडिकेटर हेलोजन बल्ब के साथ मिलते हैं। और जो इसकी बैक लाइट है ये एलईडी के बहुत पहले से डिज़ाइन यही आ रहा है इसका। सीट देख सकते हो आप, टैंक का डिज़ाइन भी सेम ही है, कोई ग्राफिक में भी चेंज नहीं हुआ है। एक्स कनेक्टेड आपको मिल जाती है ये, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। और हेडलैम्प देखने डीआरएल भी दोस्तों यही चल चल रहा है काफ़ी टाइम से, डीआरएल भी चेंज नहीं हुए हैं। ई ट्वेंटी के साथ दोस्तों बस एक ई ट्वेंटी का ये 160 है, आप देख सकते हो आपके सामने। इसमें भी दोस्तों कुछ बदलाव नहीं है, बस इसमें एक ही बदलाव है, वो है एग्जॉस्ट का। देखते हो देख सकते हो आप इसका मीटर कंसोल से में ई ट्वेंटी की बैजिंग है, कुछ भी इसमें बदलाव नहीं है। ये देखो R T R one sixty four V, ये स्टेल्थ एडिशन है इसका जो सब बेसिक आता है एक्स कनेक्टेड के साथ। ये बेसिक वाला मॉडल है, पर थोड़ा जो ऊपर आता है बेसिक से एक ऊपर वो है। ऑयल कूलिंग ये भी आता है दोस्तों, पेटल डिस्क मिलती है इसमें भी दो सौ सत्तर एम एम की और नब्बे का टायर मिलता है, नब्बे नब्बे सत्रह का, देख सकते हो आप। बात करते हैं इसके दूसरे चेंज के ऊपर, तो बस इसमें एक एग्जॉस्ट, ये बल्ब एग्जॉस्ट है जिसकी बेसिक बेस थोड़ी सी बढ़ जाएगी आवाज़ की। ये 200 सीसी में भी अपडेट आना चाहिए था, पर अभी क्यों नहीं आया पता नहीं। रेड कलर का आपको रिम मिलता है पिछला वाला, और पीछे वाला जो इसकी डिश है वो है 230 एम एम की। देख सकते हो ग्रेवल भी सेम है।
मेरे ख्याल से दोस्तों इनको 200 सीसी बाइक में फोर बी में एक तो छः गियर देने चाहिए थे और पेटल डिस्क 300 mm की होनी चाहिए थी और सामने एक यूएसडी फोक्स होने चाहिए थे और एडजस्टेबल पीछे के मोनोशॉक सॉकर होने चाहिए थे। रेडियल टायर पीछे होना चाहिए था जो कि 140 mm का, जो कि होंडा हॉर्नेट में भी मिल जाता है आपको और एन एस दो सौ में भी मिल जाता है आपको। बहुत सारी बाइक ऐसी हैं जो आपको प्रेफर करती हैं, जैसे एम टी में हो गया। बिल्कुल बेसिक सा आपको टैंक मिलता है जो कि पहले से ही चलता आ रहा है काफ़ी टाइम से। कोई भी इसमें दोस्तों भी अपाची 200 में चेंज नहीं है। बहरहाल आपको ये लुक अगर पसंद आ रहा है तो आप परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ पे यूएसडी होते तो अपाची की जो खूबसूरती है वो काफ़ी अच्छी हो जाती पहले के मुकाबले, क्योंकि अगर ब्लैक कलर है इसका और रिम इसके काफ़ी अच्छे हैं। जो इसका रिम का डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हो। डिश इसमें बढ़नी चाहिए थी, 300 सौ mm की डिश इसमें होनी चाहिए थी, क्योंकि एन एस में भी 300 की है। और इसमें लिक्विड कूलिंग होना चाहिए था, लिक्विड कूलिंग होता तो बाइक बहुत ही अच्छी लगती है। यहाँ पे लिक्विड कूलिंग होता। ऑयल कूलिंग है, ऑयल कूलिंग के जो कैप्सूल है वो भी बहुत कम है, पाँच शायद पाँच हैं। आप हीरो एक्सट्रीम are भी देख सकते हो 160 आर, जो कि काफ़ी अच्छे लुक में आ रही है अब वो। अगर आपको 200 सीसी में चाहिए तो पल्सर एन एस टू हंड्रेड भी देख सकते हो आप, या बी एस एट इसका आएगा या नाइन आएगा, उसमें शायद हमको यू एस डी फोक्स इसमें मिले। उसका स्टेयरिंग सॉरी जो इसका हैंडल बार है क्लिप क्लिप में वो बहुत अच्छा लगता है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार दिखाओ। 300 सब्सक्राइब हमारे होने वाले हैं दोस्तों, और वीडियो के रिव्यू भी बहुत जल्दी जल्दी बहुत सारी बाइकों के आने वाले हैं।